इस साल अंतर राष्ट्रिय योग दिवस की थीम योगा एट होम एंड योगा विद फैमिली ये तैय हुई है आज हम सब सामों ही कारक्रमों से दूर रहकर गर में ही अपने परिवार के साथ मिलकर योग कर रहे हैं बच्चे हो बड़े हो युवा हो परिवार के बुजुर हो सभी जब एक साथ योग के माध्यम से जुड़ते हैं तो पूरे घर में एक उर्जा का संचार होता है और इसलिए इस बार का योग दिवस अगर मैं दूसरे सब्दों में कहूं तो यह बावात्मक योग का भी दिन है हमारी फैमिली बॉंडिंग को भी बढ़ाने का दिन है साथियों कोरोना पैंडेमिक के कारण आज दुनिया योग की जरुरत को पहले से भी अधिक गंभीरता से महसूस कर रही है अगर हमारी इमिनिटी स्ट्रॉंग हो तो हमें इस बिमारी को हराने में बहुत मदद मिलती है इमिनिटी को बढ़ाने के लिए योग की अनेक विद्विद्या है अनेक प्रकार के आशन है वो आशन ऐसे हैं जो हमारे शरीर की स्ट्रेंद को बढ़ाते हैं हमारे मेटाबोलिजम उसको शक्तिशाली करते हैं लेकिन कोविड-19 वाइरस खासतोर पर हमारे स्वसंत तंत्र यानि की रेस्पिरेटरी सिस्टिम पर अटेक करता है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को स्टौन करने में जिससे सबसे ज़्यादा मदद मिलती है वो है प्रानायम प्रानायम याने एक प्रकार से ब्रिथिंग एक्सरसाइज है सामान्य तोर पर अनुलों बिलों प्रानायम यह प्रकार से पॉपिलर भी हैं आप भी जानते हैं और लोग प्रकार है इसमें अगर आप प्रानायम को जानने वालों से मिलोगे तो बताएंगे शितली हैं कपाल भाती हैं ब्रामरी है भस्त्री का है बहुत हैं अंगिनत है अब तो नहीं ने जूड़ते भी चले जा रहे हैं योग की यह सभी विधाएं यह तक्नीक हमारे रेश्पि सिस्टीम और इम्यून सिस्टीम दोनों को मजबूत करने में बहुत मदद करती हैं इसलिए आप से मेरा विशेश आगरा है आप आसन करते हो एक्सेसाइज करते हो जो भी करते हो जुरूर करें लेकिन आप प्राणायम को अपने डेली अभ्यास में जरूर शामिल करिए और अनुलों बिलों के साथ ही अने जो प्राणायम की टक्नीक्स हैं उसे भी सीखिए उसको सिद्ध कीजिए योग की इन पध्धत्यों का लाब बड़ी संख्या में आज पूरी दुनिया में यह कोरोना वायरस से ग्रसित जो लोग हैं वो पेशंट उसका लाब ले भी रहे हैं योग की ताकत से उने इस बिमारी को हराने में मदद मिल रही है साथियों योग से हमें वो आत्मविश्वास और मरोबल भी मिलता है जिससे हम संकटों से जूच सकें और जीत सकें योग से हमें शांती मिलती हैं मानसिक शांती मिलती हैं संयम और सहन सक्ती भी मिलती है स्वामी विवेकान जी कहां करते थे एक आदर्श वक्ति वो है जो नितांत निर्जन में भी क्रियाशिल रहता है और अध्यतिक गतिसिल में भी संपूण शांती का अनुभो करता है किसी भी व्यक्ति के लिए एक बहुत बड़ी ख्षमता होती है जब बहुत जादा विपरित परिस्थिती हो तब भी एक्टिव रहना ठक कर हार न मानना बैलेंस रहना ये सारी चीजें योग के माध्यम से हमारे जीवन में स्थान प्राप्त करती हैं हमारे जीवन को बदल देती हैं ताकत देती हैं और इसलिए आपने भी देखा होगा मैसूस किया होगा योग का साधक कभी संकट में धैर्य नहीं खोता है योग का अर्थी है समत्वम योग उच्चते हर्थात अनोकुलता प्रतिकुलता सभलता विफलता सूप संकट हर प्रतिती में समान रहने अडिग रहने का नाम उसी तो योग कहते हैं योग योग अन्हेंस और क्वेस्ट वर एल्धियर प्रतित इमेर्ज विट्ट वर लूट यूच्ट विबंज और प्रतित it does not discriminate it goes beyond race color gender faith and nations anybody can embrace yoga all you need is some part of your time and empty space yoga is giving us not only the physical strength but also mental balance and emotional stability to confidently negotiate the challenges before us friends if we can fine tune our course of health and hope the day is not far away when world will witness the success of healthy and happy humanity yoga can definitely help us make this happen say the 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 समाधान की बात कर रहे हैं दुनिया के कल्यान की बात कर रहे हैं तो मैं योगेश्वर कृष्ण के कर्मयोग का भी आपको पुनस्मरण करना चाहता हूँ गीता में बगवान कर्ष्ण ने योग की व्याख्या करते हुए कहा है योगह कर्मसु कौशलम अर्थात कर्म की कुसलता ही योग है efficiency in action is yoga ये मंत्र सदा सर्वदा हमें सिखाता है कि योग के द्वारा जीवन में अधीक योग्य बढ़ने की ख्यमता पैदा होती है अगर हम अपना काम अनुशाशन से करते हैं अपना दाइत्व निभाते हैं तो भी एक तरह का योग ही है साथियों कर्मयोग का एक विस्तार और है हमारी यहां कहां गया है युक्त आहार विहारश्य युक्त चेश्टश्य कर्मशु युक्त स्वप्नाव बोदश्य योगो भवती दुखा अर्थात सही खानपान सही डंग से खेलकूत सोने जागने की सही आदतें और अपने काम अपनी डूटीज को सही डंग से करना ही योग है इसी कर्मियोग से हमें सभी तकलिफों और समस्याओं का समाधान मिलता है इतना ही नहीं हमारे यहां निश्काम कर्म को बीना किसी स्वार्त के सभी का उपकार करने की भावना को भी कर्मियोग कहां गया है कर्मियोग की यह भावना भारत के रग रग में रची बसी है जब भी जरूरत पड़ी भारत के इस निश्वार्द भाव को पूरी दुनिया ने अनुभोग किया है साथियों जब हम योग से चलते हैं कर्मियोग की भावना से चलते हैं तो व्यक्ति के तौर पर समाज के तौर पर देश के तौर पर हमारी शक्ति भी कई गुना बढ़ जाती है आज हमें इसी भावना से संकल्प लेना है हम अपने स्वास्त के लिए अपनों के स्वास्त के लिए हर संभव प्रयास करेंगे एक सजग नागरिक के रुप में हम परिवार और समाज के रुप में एक जुट होकर आगे बढ़ेंगे हम प्रयास करेंगे कि योगा एड होम एंड योगा विद फैमिली को अपने जीवन का हिस्सा बनाए इस्थरम एक दिन के लिए नहीं होना चाहिए और अगर हम यह करेंगे तो हम जरूर सफल होंगे हम जरूर विजय होंगे इसी विश्वास के साथ आप सभी को फिर से अंतर राष्टिय योग दिवस की अनेक अनेक शुब कामनाए लोकाहा समस्ता सुखिनो भवन्तु ओम झाल